Hello Friends, मैं हूं Nishant और आप सभी का स्वागत करता हूं Bihar Agriculture Academy में। दोस्तों, आज की इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि अगर आप इंटर में Agriculture लिए हैं, दोस्तों अभी आपको पता है 11th में Agriculture का एडमिशन हो रहा है। कई सारे स्टूडेंट एडमिशन के लिए अप्लाई कर दिए हैं, अब उनका मेरिट लिस्ट आने वाला है। दोस्तों वो लोग काफ़ी कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, वो लोग बहुत सारी चीज़ जानना चाहते हैं 11th के बारे में कि किस तरह से क्या उनका सब्जेक्ट रहता है, कौन सा मीडियम में वो पढ़ सकते हैं Agriculture, Agriculture और केमिस्ट्री बायोलॉजी या फिर जो भी आपका सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन रहेगा वो कौन सा पढ़ेंगे, Agriculture का बुक कहाँ पे मिलेगा, ठीक है, Agriculture का सिलेबस क्या है। दोस्तों बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन है आप लोग के पास जो कि आप लोग को थोड़ा सा डाउट दे रहा है। दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से आपके 11th class से रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस होंगे उन सभी क्वेश्चंस का दोस्तों आपको इस वीडियो में आंसर मिल जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा देखिएगा, देखने सुनने के बाद मैक्सिमम फ्रेंड के पास शेयर भी कीजिएगा। दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों यहाँ पे आपको मिलती रहती है Agriculture से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन। चलिए फ्रेंड्स आज की वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं सब्जेक्ट ग्रुप की। दोस्तों यानी कि अभी आप इंटर में एडमिशन आपका होने, होने वाला होगा, आप कॉलेज में जब फॉर्म फिलअप कीजिएगा तो वहाँ पे कौन सा सब्जेक्ट चुनिएगा। दोस्तों आपका सब्जेक्ट ग्रुप सबसे फर्स्ट होता है C B A group, chemistry biology agriculture. Second group आपका होता है P C A, physics chemistry agriculture. और दोस्तों थर्ड ग्रुप आपका होता है M C A, mathematics chemistry agriculture. दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे होंगे केमिस्ट्री कंपलसरी है, केमिस्ट्री आपको लेना ही पड़ेगा, ठीक है। केमिस्ट्री Agriculture ये कंपलसरी है। बाकी आप मैथ, फिजिक्स और बायोलॉजी में ये तीनों में से किसी एक सब्जेक्ट को चुन सकते हैं, जो भी आपको सही लगे वो आप चूज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैं बता दूं आपको हिंदी इंग्लिश कॉमन सब्जेक्ट है जो कि सबका रहता है, इसलिए वहाँ पे इसकी नाम हम नहीं बताए हैं। चलिए मैं फिर से एक बार बता देता हूँ आपको कि आपका सब्जेक्ट ग्रुप क्या रहेगा। सबसे फर्स्ट ग्रुप आपका है chemistry biology agriculture Hindi English, यानी ये पांच सब्जेक्ट ले सकते हैं। सेकेंड आपका ग्रुप हो गया physics chemistry agriculture Hindi English, ये आपका ग्रुप सेकेंड हो गया। और दोस्तों यहाँ पे थर्ड ग्रुप आपका हो गया mathematics chemistry agriculture Hindi English. दोस्तों ये पांच सब्जेक्ट आपका यहाँ पे हो गया। दोस्तों यहाँ पे आप सब्जेक्ट ग्रुप के बारे में जान लिए कि आपको कौन सा सब्जेक्ट ग्रुप चूज करना है, जो भी आपको सही लगे वो आप चूज कर सकते हैं, ठीक है। कई सारे student chemistry biology agriculture Hindi English ये वाला चुनते हैं क्योंकि ये थोड़ा ईजी होता है, क्योंकि बायोलॉजी और Agriculture एक दूसरे से थोड़ा मैच करता है, ठीक है। बाकी आपको जो सही लगे वो आप चुन सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन यहाँ पे सेकेंड है कि आपका मीडियम क्या रहेगा, आप किस मीडियम में इसको पढ़ सकते हैं, हिंदी, हिंदी मीडियम में या फिर इंग्लिश मीडियम में। दोस्तों यहाँ पे कोई ये नहीं है कि आप हिंदी में ही पढ़िए या फिर इंग्लिश में पढ़िए, इंटर में आप दोनों मीडियम में ये पढ़ाई करते हैं, ठीक है। बिहार बोर्ड में हिंदी मीडियम में भी कर सकते हैं, इंग्लिश मीडियम में भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। सारा सब्जेक्ट आपको इंग्लिश में पढ़ाई क्या पढ़ाई करवाया जाएगा। थर्ड दोस्तों यहाँ पे जो सवाल आ रहा था आप लोग का कि केमिस्ट्री बायोलॉजी फिजिक्स या फिर मैथ, जो भी आपका सब्जेक्ट ग्रुप रहेगा, जैसे मान लीजिए केमिस्ट्री बायोलॉजी Agriculture ये तीन ग्रुप आपका है, यानी ये chemistry biology agriculture Hindi English अगर आप लिए हैं दोस्तों केमिस्ट्री, बायोलॉजी, हिंदी, इंग्लिश ये कौन सा सब्जेक्ट पढ़ेंगे? एग्रीकल्चर का तो बुक आपको अलग से आएगा, लेकिन दोस्तों जो आपका चार सब्जेक्ट बचा हुआ है केमिस्ट्री, बायोलॉजी, हिंदी, इंग्लिश, ये कौन सा पढ़िएगा? दोस्तों सेम वही बुक पढ़ना है जो कि साइंस वाले स्टूडेंट पढ़ते हैं, यानी केमिस्ट्री आपको एनसीईआरटी पढ़ना है, बायोलॉजी आपको एनसीईआरटी पढ़ना है, एग्रीकल्चर को दोस्तों हम अलग से आपको बुक बताएंगे, उस बुक का मैं फिगर आपको यहाँ साइड में दे रहा हूँ, इस बुक को आपको पढ़ना है। एग्री-, एग्रीकल्चर का बुक आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। हाँ, उसके बाद हिंदी कौन सा पढ़ना है जो साइंस वाले पढ़ते हैं, और फिर इंग्लिश वही पढ़ना है जो कि साइंस वाले स्टूडेंट पढ़ते हैं। दोस्तों सेम उस तरह से फिजिक्स में भी आपको वही करना है, फिजिक्स आपको एनसीईआरटी पढ़ना है। बिहार में दोस्तों यही एनसीईआरटी ही पढ़ाया जाता है हर एक कोचिंग संस्थान या फिर जहाँ भी देखा जाए तो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैथमेटिक्स की बात आती है। दोस्तों मैथमेटिक्स भी आपको वही पढ़ना है जो कि साइंस वाले स्टूडेंट पढ़ते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं यहाँ पे समझता हूँ कि आपको जो भी डाउट्स हो गए यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं कि एग्रीकल्चर बुक कौन सा होता है और जो है यह कहाँ पे मिलेगा। दोस्तों अभी जस्ट आपको बताए थे एग्रीकल्चर बुक कैसा होता है, फिर से मैं यहाँ पे दे रहा हूँ फिगर, ये देख लीजिए, ये आपका एग्रीकल्चर का बुक है यहाँ पे। ठीक है दोस्तों, ये बुक आपको पटना में प्रिंट होता है, वहीं से इस बुक को आप परचेस कर सकते हैं। बाकी आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी जो अच्छे दुकान होगी वहाँ पे ये बुक आपको मिल जाएगा। दोस्तों मैं बता दूं ये बुक आपको ऑनलाइन नहीं मिल पाएगा, ये ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है, तो इस बुक को आप कहीं दुकानदार के पास जाकर ही या शॉप, शॉप पे जाके ही इसको परचेस कर सकते हैं। दोस्तों पटना में ये बुक ये जहाँ पे प्रिंट होता है उसका एड्रेस मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से आप इस बुक को परचेस कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, अगला जो क्वेश्चन आप लोग का है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, 11th agriculture का सिलेबस क्या है। दोस्तों चलिए अब हम सिलेबस की, सिलेबस को आपको दिखाते हैं, इसका सिलेबस क्या है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ये क्लास 11th और ट्वेल्थ का इंटरमीडिएट का पाठ्यक्रम है, यानी कि सिलेबस है आपका। ठीक है, चलिए आपको यहाँ पे क्लास 11th का आज आपको यहाँ पे पूरा दिखाते हैं कि क्या है आपका सिलेबस। दोस्तों जैसे ही यहाँ पे नीचे आते हैं, देखिए इंटरमीडिएट का पाठ्यक्रम लिखा हुआ है ये, ठीक है, और क्लास 11th का है ये। दोस्तों सबसे पहले देखिए यूनिट 1 में आपका सबसे फर्स्ट चैप्टर क्या है, तो सबसे फर्स्ट चैप्टर है आपका कृषि का परिचय एवं कृषि मौसम विज्ञान, यानी कि एग्रोनॉमी के बारे में बारे में दिया हुआ है। दोस्तों इस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में 12 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो कि यहाँ स्पष्ट आपको दिख रहा होगा। तो मैं जूम कर देता हूँ ताकि आप लोग को और अच्छे से दिखाई दे सके। दोस्तों आपको लोग को अच्छे से दिखाई दे रहा होगा इतना पे। सबसे फर्स्ट यूनिट आपका, सबसे फर्स्ट चैप्टर आपका है कृषि का पाठ, कृषि का परिचय एवं कृषि मौसम विज्ञान यानी एग्री, एग्रोनॉमी। दोस्तों इस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में 12 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों सेकंड चैप्टर आपके बुक में है, वो है चैप्टर सेकंड यहाँ पे है पौधों के विकास हेतु मिट्टी का एक, एक माध्यम, सॉइल साइंस, इसको सॉइल साइंस बोलते हैं। और इस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में 10 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों जो आपका थर्ड चैप्टर है, इस जो थर्ड चैप्टर का नाम है दोस्तों पादप प्रजनन एवं अनुवांशिकी, इस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में 10 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
दोस्तों जो आपका फोर्थ चैप्टर है आपका, वो फोर्थ चैप्टर है कृषि अभियंत्रण, जिसमें कृषि के मशीन के बारे में पढ़ते हैं हम लोग। उस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में आठ मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अंदर क्या क्या पढ़ना होता है दोस्तों वो भी आप स्पष्ट यहाँ पे देख सकते हैं, वो सब डिटेल में यहाँ पे लिखा हुआ है, तो मैं ज़्यादा डिटेल यहाँ पे नहीं बताऊँगा, नहीं तो वीडियो फिर लंबा हो जाएगा। चलिए अगला जो था हमारा चैप्टर फाइव यहाँ पे है प्लांट प्रोटेक्शन, यानी कि पौध संरक्षण। दोस्तों इस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अलेवेंथ एग्जाम में, ठीक है, दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे है यूनिट टू। यूनिट टू में दोस्तों क्या है, ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे फर्स्ट चैप्टर ये है पशुपालन के बारे में, एनिमल हस्बेंड्री के बारे में और डेयरी के बारे में। दोस्तों इस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में पंद्रह नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे चैप्टर सेकेंड यहाँ पे है, इसमें फिशरी के बारे में, मछली उत्पादन के बारे में। दोस्तों इस चैप्टर से आपके बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। दोस्तों जो आपका क्लास अलेवेंथ का बुक है उस बुक में टोटल सात चैप्टर दिया गया है। यूनिट वन में पाँच चैप्टर और यूनिट टू में दो चैप्टर, यानी टोटल सात चैप्टर दिया गया है। दोस्तों सात चैप्टर मिला करके आपके बोर्ड एग्जाम में सत्तर नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं अलेवेंथ के एग्जाम में, ठीक है। दोस्तों अब यहाँ पे देखिए अलेवेंथ का प्रायोगिक जो आपका प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है उसमें क्या क्या करना होता है, जो कि थर्टी मार्क्स का होता है। देख सकते हैं यहाँ पे तीस नंबर का ये प्रैक्टिकल का एग्जाम होता है। इस तीस नंबर में देखो दोस्तों फर्स्ट यूनिट इकाई वन में देख सकते हैं क्या क्या आता है क्वेश्चन। महत्वपूर्ण फसलों एवं उनके बीज प्रतिरोपण सामग्री की पहचान करना होता है, जो कि आप लोग पढ़िएगा चैप्टर में तो ये सब आपसे क्वेश्चंस बन जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप सभी क्वेश्चंस को एक बार देख सकते हैं, या स्क्रीनशॉट लेना चाहे स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए इसको आप। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए ये सब चीज़ दी हुई है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। फिर यूनिट टू यहाँ पे है, यूनिट टू में दोस्तों आठ नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। यूनिट वन में कितना नंबर था, यूनिट वन में था ट्वेल्व यानी बारह नंबर, और इसमें आठ, बारह आठ बीस नंबर हो गया दोस्तों। और दस नंबर के क्वेश्चन आपको बना करके सबमिट करने होते हैं, शायद वही दिया हुआ होगा नीचे। ये देखिए दोस्तों पाँच नंबर आपको मिल जाते हैं परिभ्रमण एवं प्रायोगिक रिकॉर्ड पे पाँच नंबर, और पाँच नंबर आपसे कुछ क्वेश्चंस वगैरह पूछा जाएगा मौखिक, उससे पूछा जाता है पाँच नंबर, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपने टोटल सेवन सेवेंटी मार्क्स और plus thirty marks equal to hundred marks, आप समझ गए होंगे किस तरह से आपको हंड्रेड मार्क्स मिलता है, एग्रीकल्चर का सिलेबस क्या है, ठीक है। दोस्तों जो भी चैप्टर्स आप यहाँ पे अभी देखे हैं, टोटल सात चैप्टर दिया हुआ था, इस सात यही सात चैप्टर आपका क्लास अलेवेंथ के बुक में दिया गया है। दोस्तों अगर आपके पास क्लास अलेवेंथ का बुक नहीं है, अगर आप उसका पीडीएफ लेना चाहते हैं, उसका पीडीएफ लेना चाहते हैं जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हम प्रोवाइड करवा रहे हैं, आप इस पीडीएफ को भी ले सकते हैं। दोस्तों पीडीएफ को पाने के लिए आपको दो चीज़ करनी होगी। सबसे फर्स्ट आप हमारा एप्लीकेशन है Bihar agriculture academy, Bihar agriculture academy आप गूगल प्ले स्टोर पे सर्च कर सकते हैं, आपको वहाँ पे एप्लीकेशन आ जाएगा, उसको आप इंस्टॉल करना पड़ेगा। फर्स्ट चीज़ है, वहाँ पे आपको पीडीएफ फॉर्म मिल जाएगा। सेकंड चीज़ दोस्तों आप लोग के लिए एक अलग आप, आप लोग के लिए क्या है कि एक telegram का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, telegram का लिंक दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ पे उस लिंक के थ्रू आप टेलीग्राम में ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पे भी दोस्तों बहुत सारी चीज़ आपको वहाँ पे मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस दो चीज़ को आप कर लीजिएगा ताकि आप हमसे जुड़े हुए रहिएगा। जो भी इन्फॉर्मेशन आएगा दोस्तों वो चीज़ आपको आपके पास सबसे पहले पहुँच जाएगा। दोस्तों उसके बाद दोस्तों अगर आप क्लास 11th Agriculture से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन छूट गई हो, कोई बात छूट गई हो इस वीडियो में, तो दोस्तों आप कमेंट में पूछ लीजिएगा, उसका रिप्लाई देने का मैं पूरी कोशिश करूँगा। दोस्तों ऐसे जो भी क्वेश्चंस आपके पूछे जाने की संभावना थी, जो क्वेश्चंस आप कॉल पे पूछ रहे थे, वो सारे क्वेश्चंस का आंसर दोस्तों यहाँ पे आज इस वीडियो में मैं आपको दे चुका हूँ। दोस्तों जाते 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 आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले। दोस्तों यहाँ पे आपको मिलती रहती है Agriculture से रिलेटेड हर एक इन्फॉर्मेशन। चलिए गाइस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय, धन्यवाद।